Hey guys welcome back to the channel. तो आज की इस वीडियो में मैं आपको मेरे कुछ न्यू drawing materials दिखाऊंगा जो कि यहाँ पे कुछ रखे हुए हैं। तो वैसे ये सारे मटेरियल्स मैंने अभी बाय किए हैं 2022 में। तो दिखाता हूँ आपको मैंने कौन कौन से बाय किए हैं, तो चलो देखते हैं। सो गाइस, मैंने कुछ इतने टोटल मटेरियल्स बाय किए हैं जो कि आपको दिख रहा है यहाँ पे। तो चलो देखते हैं एक एक करके। तो सबसे पहले है मेरी प्रीमियम machenical pencil, जो कि आप में से काफ़ी लोग पूछ रहे थे कि आपने ये कौन सी नई बाय की है। तो ये है पेंटेल की ग्राफ गियर 1000। तो ये मैंने 0.5 की बाय की थी और वैसे ये पूरी मेटल की है और वेट भी काफ़ी ज़्यादा है। वैसे मैंने तो ओनली एक्सपीरियंस करने के लिए बाय की है कि किस तरह की होती है इस तरह की एक्सपेंसिव machenical pencil. और वैसे ये मुझे पड़ी है अराउंड 1000 की, तो काफ़ी एक्सपेंसिव है वैसे, लेकिन मुझे ट्राई करनी थी कि किस तरह की है ये। तो टोटल मेरे पास अब चार machenical pencil हो चुकी है, जो कि ये वाली तो मैंने अभी बाय की ग्राफ गियर, और ये वाली है टोम्बो की, और ये दोनों है सकुरा की, एक 0.5 की और एक 0.3 की। तो इस पे भी मैं कंप्लीट वीडियो बना दूंगा कि किस तरह की है चारों machenical pencils, तो वेट करना उसका। उसके बाद मैंने माइक्रोन्स का सेट बाय किया है, जो कि है सकुरा पिग्मा माइक्रोन्स। वैसे मैंने तीन तो बाय किए थे पहले, मैं आपको दिखाए थे वीडियो में, लेकिन ये पूरा सेट है तो ये काफ़ी सही है। तो इसमें टोटल सिक्स माइक्रोन्स है और जिस भी नंबर का है ना वो यहाँ पे लिखे हुए हैं, जै-, जैसे कि ये ज़ीरो टू है और ज़ीरो ज़ीरो फाइव, तो इस तरह से यहाँ पे इसके नंबर लिखे हुए हैं। तो देखेंगे आने वाले वीडियोज़ में इससे कंप्लीट पोर्ट्रेट ट्राई करेंगे। उसके बाद गाइज मैंने कुछ टोम्बो के प्रोडक्ट्स बाय किए हैं, जो कि सबसे पहले ये टोम्बो का ब्रश पेन, जो कि कैलीग्राफी के लिए यूज़ होता है। तो आगे से कुछ इस तरह का है, तो दूसरी साइड कुछ इस तरह की है। और ये वैसे अलग-अलग कलर में भी आते हैं, लेकिन फ़िलहाल तो मैंने ब्लैक ही बाय किया है। उसके बाद मैंने बाय किया है टोम्बो का प्लास्टिक इरेजर, जो कि काफ़ी अच्छी क्वालिटी का होता है। तो इरेजर कुछ इस तरह का है। उसके बाद मैंने कुछ pencils लिए tombow मोनो की, जो कि है ओनली सिक्स बी। ये वाली पेंसिल मैंने एक दो ट्राई की थी, तो ये मुझे काफ़ी अच्छी लगी थी, तो इसलिए मैंने चार और ले ली। इस पेंसिल की एक बात मुझे काफ़ी अच्छी लगी, क्योंकि आप देख सकते हैं इसकी लिड जो है ना वो काफ़ी पतली है, लेकिन जो स्टेडलर और, और ब्रांड्स होते हैं ना उनकी जो डार्क पेंसिल होती है ना वो काफ़ी मोटी होती है। इस तरह की देखो, तो बिल्कुल डिटेल्स करनी है ना इस तरह की, जो कि आपको दिख रही होगी स्क्रीन पे, तो वो इससे काफ़ी अच्छे से हो पाती है। और वैसे काफ़ी स्मूथ भी है, डार्क भी है और टूटती भी नहीं है, और बिल्कुल शार्प पॉइंट करो तो भी, तो ये काफ़ी अच्छा लगा मुझे, तो इसलिए मैंने फोर और बाय कर ली। और उसके बाद मैंने लिया है एक tombow mono zero eraser, क्योंकि ये पहले वाला देखो गाइस काफ़ी ज़्यादा पुराना हो चुका है, उसकी प्रिंट भी निकल चुकी है, तो ये बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता वीडियो में, इसलिए मैंने एक नया बाय कर लिया। तो ओनली मैंने वीडियो के लिए ही बाय किया है, बाकी इरेज तो इससे भी हो सकता है अभी भी। तो उसके बाद मैंने बाय किया है स्टेडलर का शार्पनर, जो कि आपने देखा होगा काफ़ी अच्छी क्वालिटी की pencils आती है स्टेडलर की, तो इसलिए मैंने उसी ब्रांड का शार्पनर बाय किया है। और इसमें वैसे दो होल्स है, एक छोटा है और एक बड़ा है, तो काफ़ी आपने pencils देखी कि थोड़ी बड़ी भी होती है इस तरह की, तो उसके लिए काफ़ी सही है ये। उसके बाद मैंने बाय की है कुछ pencils, जो कि सबसे पहले है कार्बन पेंसिल, और उसके बाद है charcoal pencil, और उसके बाद है कलर्ड pencils. तो सबसे पहले ये कॉन्टे पेरिस की Two B pencil, carbon pencil होती है ये, जो कि काफ़ी अच्छी क्वालिटी की होती है और इसमें डस्ट भी बिल्कुल कम होता है, तो इसलिए मैंने ट्राई करने के लिए बाय कर ली। और उसके बाद है जनरल्स की charcoal pencil सिक्स बी, जो कि सबसे ज़्यादा soft होती है और यूज़ भी काफ़ी ज़्यादा होती है। मैंने पहले भी बाय की थी लेकिन वो ख़त्म हो गई, इसलिए मैंने दो और बाय कर ली। और ओनली सिक्स बी यूज़ होती है सबसे ज़्यादा, तो इसलिए मैंने सिक्स बी बाय की है। और उसके बाद मैंने बाय की है प्रिज्मा कलर की कलर्ड pencils, जो कि सबसे ज़्यादा यूज़ होती है, इसलिए मैंने वाइट एंड ब्लैक ही बाय की। वैसे प्रिज्मा कलर की कलर्ड pencils भी आती है कंप्लीट सेट, लेकिन वो काफ़ी एक्सपेंसिव होता है, इसलिए मैंने ओनली दो ही बाय की है अभी तो, क्योंकि ये मेरी ख़त्म हो गई थी ना इसलिए। और उसके बाद है उसी ब्रांड के कलरलेस ब्लेंडर्स, जो कि कलर pencils को ब्लेंड करने के लिए यूज़ होते हैं। तो यूजुअली आपने देखा होगा कलर pencils को ब्लेंड करने के लिए इसका यूज़ होता है, वाइट कलर pencils का, लेकिन इससे क्या होता है कलर्स थोड़े फीके पड़ जाते हैं, इसलिए मैंने ये बाय की है कलरलेस ब्लेंडर्स, जो कि देखेंगे ट्राई करके कि किस तरह के है। उसके बाद मैंने पेंटेल की 0.5 की leads ली है, जो कि काफ़ी ज़्यादा soft होती है और डार्क भी काफ़ी ज़्यादा होती है, तो देखेंगे आने वाले वीडियोस में यूज़ करके। और 0.3 के लिए मैंने ये वाली ली है सकुरा की। तो टोटल मेरे पास कुछ इतनी leads है देखो, जो कि सबसे पहले तो 0.5 की पेंटेल वाली और 0.3 की सकुरा की और ये वाली 0.3 की है। तो सबसे पहले मैंने यही बाई की थी 0.3 के लिए, लेकिन ये एच बी है और ये टू बी है, तो ये थोड़ी डार्क होगी शायद। और उसके बाद कैमलिन की है 0.5 की और सेलो की 0.5 की और स्टेडलर की 0.5 की। तो टोटल मेरे पास कुछ इतनी leads हो गई है अभी। उसके बाद मैंने वुडलेस ग्रेफाइट pencils लिए ट्राई करने के लिए, जिसमें ब्रांड का नाम है वॉरिसन और इसमें total six woodless graphite pencils है, जो कि यहाँ पे ग्रेड्स लिखे हुए हैं देखो। तो नेक्स्ट मैंने बाय की है प्रीमियम ग्रेफाइट pencils, जो कि है कैरन डैश की, जो कि आपने देखा होगा काफ़ी प्रोफेशनल आर्टिस्ट फॉरेन के यूज़ करते हैं। तो दिखा था वो ओपन करके। तो इसका बॉक्स कुछ इस तरह का है देखो, कुछ इन्फॉर्मेशन दी हुई है और यहाँ पे ब्रांड का नाम है कैरन डैश और पीछे भी इन्फॉर्मेशन ही है सारी। तो ये है इसका बॉक्स, जो कि काफ़ी ज़्यादा प्रीमियम है। तो इसके ऊपर कुछ पेपर्स दिए हुए हैं और नीचे है pencils, और यहाँ पे pencils को प्रोटेक्ट करने के लिए कुछ स्पंज जैसा भी दिया हुआ है यहाँ पे। और pencils कुछ इस तरह की है, यहाँ पे ग्रेड लिखा हुआ है और यहाँ पे ब्रांड का नाम है। और इसमें ग्रेड्स के हिसाब से कलर है देखो, जिस तरह का ग्रेड है ना उस तरह का कलर है, तो ये काफ़ी मस्त लग रहा है। और नेक्स्ट मैंने बाय की है आर्टिस्ट एक्रेलिक कलर्स कैमल के।
Life is a winding road, no telling where it goes. Driving through days.
तो ये है box Camel artist acrylic colours का और इसके अंदर टोटल ट्वेल्व कलर्स है, जो ये काफ़ी अच्छे लग रहे हैं, ट्यूब कलर्स है वैसे ही। तो कुछ इस तरह के है एक्रेलिक कलर्स। और लास्ट में मैंने लिया है paper stump का पैक, जो कि ये पुराने हैं ना वो थोड़े ख़राब हो गए हैं देखो, तो इसलिए मैंने न्यू बाय किए। तो वीडियो में काफ़ी अच्छे लगेंगे ये वाले। और एक पैक मैंने बाय किया है कैमलिन की charcoal pencils का, जिसमें तीन pencils आती है, soft, medium एंड हार्ड। लेकिन ये वाला पैक मैंने ओनली हार्ड charcoal pencil के लिए लिया है, क्योंकि ये जो हार्ड charcoal pencil है ना वो अलग से नहीं मिलती, तो इसलिए मुझे पूरा पैक ही बाय करना पड़ा। और मैंने पेपर्स के दो पैड लिए हैं, जो कि है वाटर कलर paper. ये वाला है कोल्ड प्रेस और ये वाला है हॉट प्रेस, और दोनों तीन सौ तीन सौ gsm के हैं, जो ये काफ़ी सही है। तो ये मैंने लिए ओनली प्रैक्टिस करने के लिए, और दोनों ए फाइव साइज़ के हैं, तो थोड़ी बहुत प्रैक्टिस करनी होगी ना तो इस पर हो जाएगी। तो अभी मैंने कुछ इतने मटेरियल्स बाय किए जो कि मैंने आपको सारे दिखा दिए। तो आई होप ये वीडियो आपको पसंद आया होगा, और आने वाले वीडियोस में टेस्ट भी कर लेंगे सारे मटेरियल्स। और नेक्स्ट मैं सोच रहा हूँ वीडियो बनाने की इस पे, जो कि है माइक्रोन्स। तो देखेंगे नेक्स्ट वीडियो में कंप्लीट पोर्ट्रेट बना के इससे किस तरह का इससे बन पाता है, तो देखना आने वाली वीडियोस में। तो आई होप ये वीडियो आपको पसंद आया होगा, पसंद आया तो वीडियो को लाइक करके हो जाना और चैनल को सब्सक्राइब भी कर लेना। तो बस मिलते हैं अगले वीडियो में। Thank you so much.
And I, I really wanna know, really wanna know if I will ever figure out where the road goes. Even if I'm falling down, I will keep on searching.